जवाब हमें देने नहीं आते, हम जैसों को बहाने नहीं आते, तूने दिल पर हाथ रखा है, तो ये जान ले। दिल के दोरे नहीं आते, बहुत बहुत शुक्री है, सबने ये एक, सबने ये एक मुखोटा पहना हुआ है, मुस्कुराहट के पीछे ही तो सब कुछ चिपा हुआ है। और दे देना तुम उनको भी ताले की चावी, दे देना तुम उनको भी ताले की चावी, जिनके लिए ये दरवाजा हमेशा खुला हुआ है। जिनके लिए ये दरवाजा हमेशा खुला हुआ है, और मुलाकातें अगर करनी हो, देखिए समाच को ताना है कि, कि मुलाकातें अगर करनी हो, तो सबके सामने करना, अकेले में तो हर रिष्टा बदनाम हुआ है, और जो करता है तुम्हारी सबसे ज्यादा तारीफ, जो करता है तुम्हारी सबसे ज्यादा तारीफ, असल में वही इनसान सबसे ज्यादा बिका हुआ है, और अक्सर वो लोग जजबातों का हिसाब रखते हैं, देखिए शायद भई, कि अक्सर वो लोग जजबातों का हिसाब रखते हैं, जिनका महबत में बहुत खसारा हुआ है, जिनका महबत में बहुत खसारा हुआ है, और अगली लाइन अगर आप तक पहुँचे तो जरा समझेगा ताली चाहूँँगा, कि लिखा था कि, हाँ, कि, हाँ, अक्सर वो लोग जजबातों का हिसाब रखते हैं, जिनका महबत में बहुत खसारा हुआ है, और कर ली हो वकालत, तो अब ये भी बता दो, कि जमानत का अब और कितना पैसा हुआ है, इस बात का हिजर अब और नहीं मना सकते, कि मेरे बाद वो शक्स हर किसी का हुआ है, कि मेरे बाद वो शक्स हर किसी का हुआ है, लेखकों की भी एक दुनिया होती है, तेरी सोहबत से निकल कर हमें ये मालूम हुआ है, बहुत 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 पन्ने पर स्याही से क्या लिखता हूँ कि तुम्हे क्या मालूम में क्या लिखता हूँ सफेद पन्ने पर स्याही से क्या लिखता हूँ पाने में तुमको अब वो मज़ा नहीं इसलिए तुमको अब वो मज़ा नहीं इसलिए अब तुम्हे किताबों में लिखता हूँ और य बहाना है ये नजमे गजले शेर तो सब बहाना है एक तुम्हें याद करने के लिए मैं ये सब लिखता हूँ और अक्सर लोग शायर को मुहबत में हारा हुआ कहते हैं देखिएगा कि अक्सर लोग शायर को मुहबत में हारा हुआ कहते हैं यही सोच कर अपनी मुहबत को मुक यही सोचकर अपनी मुखबत को मुकम्मल लिखता हूं बहुत वा शुक्रिया कि फैसले अकसर फासले बढ़ा देते हैं यही सोचकर मैं तुम्हें बरदाश करता हूं और अब यह हाथ तुम्हारी जुल्फों को नहीं सवार सकते हैं इसलिए अब शब्दों को तराश कर में कह लिखता हूं बहुत बहुत शुक्रिया